हेलो CS students क्या हाल चाल है आप सबके मेरा नाम है रवन दीप सिंग स्वागत है आपका मेरे चैनल एफलम में सर हाल चाल तो बिल्कुल अच्छे नहीं है कल पेपर है एक्जिक्यूटीव वालों का भी प्रोफेशनल वालों का भी और टेंशने सर बहुत जादा है सर सब कुछ द पहले भूक लगनी बंद होता है कईयों को पेपर से फ़रे भूक लगनी बंद हो जाती है खाना खाने की इच्छे नहीं करती कईयों की भूक बढ़ जाती है वह लोग ज्यादा खाते पहले से खैर जिसको जैसा हो रहा हो वह ऐसा तो मैनेज करना पड़ेगा हाला कि जिन नहीं है पेपर में सब रिकॉल हो जाएगा सब कुछ याद आ जाएगा कुछ बेसिक वाते हैं पेपर के अंदर पहली बात कुछ भी छोड़ के मताना हंडर्ड मार्क्स का पूरा पेपर पूरा का पूरा अटेम्ट करना और अगर नहीं भी आता हो तो कोश्यन से आस पास क कुछ लिंक में कुछ भी पता हो उसके आस-पास का अटेम्ट जरूर कर देना एक नंबर तो मिली जाएगा और हमारे पेपर में 39 से 40 होने में देर नहीं लगती वह एक नंबर भूत वैल्लियू रखता है हमारे लिए और किसी अगर 59 और होंगे तो हो सकता है वो 60 बज़े जिए तो इसका ध्यान जरूर रखना पेपर करना बच्चा गलती करता है मजह में लगा रहाता है पहले घंटे के अंदर 20 माक्स का बाकिका बाकी के दो घंटे के बीस और बाकिका के दो यह दो एकपर कर रहे हो पहले से बैलैंसिंक करके चलना टाइम को अच्छे से मेंज क करके चलना सेकेंड आप लोगों को क्या करना है इसके इलावा पेपर के अंदर अपना जो रोल नंबर वग्यारा है सब कुछ पहले सी रात को ही बैग में डाल के सोना क्या होता है कि एक रम से रात को बैग में ना डालाना और सुबह भूल गए पिपर में तो वह इतना ज्या करें बरबाद करोगे स्केल वग्यारा मार्जन वग्यारा जरूर खीशना डाइग्रमेटिक प्रेजेंटिशन जाल के आना पेपर के अंदर और बार बर बोलूंगा लॉप पेपर के अंदर सेक्शन्स अगर आते हों एक्जैक्ट तो ही कोट करना वरना मत करना उसके अलग जोड़ें अटेम्ट बिल्कुल नहीं छोड़के आना सब करके आना सब पॉजिटिव होगा और जाने से पहले किसी गुर्दवारे में मंदिर में वग्यारा मत्था टेक के जाना जिसको मानते हो और घरवालों के पैरवार शूओ के जाना थोड़ा सा ब्लैसिंग की बहु कि मर जी जो होगा अच्छा ही होगा अच्छे के लिए ही होता है और अच्छा ही होगा इसी तरीके से वीडियो को प्यार देते हैं all the best and अच्छा करके आना बिल्कुल भी और वापिस बोलरो छोड़के मत आना सब अच्छा होगा थैंक्स अलॉट बबाए